ठाणे जिले के अंतर्गत आने वाले उल्हासनगर शहर में आए दिन इमारत गिरते हैं तो कभी छज्जे गिर रहे हैं। लगातार इस तरह के हादसों में जनजीवन पूरी तरह से खतरे के साय में है। आपको बता दें कि जिस तरह से एक बार फिर ताज़ा मामला उल्हासनगर कैंप क्रमांक पाँच के अंतर्गत आने वाले भाटिया चौक परिसर में एक पाँच मंजिला इमारत का हिस्सा गिरने से हड़कंप मच गया। हालाँकि इस घटना में किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई है। बताया जा रहा है कि पाँच मंजिला इमारत स्वामी नारायण बिल्डिंग के तीसरे मंजिले का स्लैब दूसरे मंजिल पर जा गिरा, जिसकी आवाज़ सुनकर लोग भयभीत हो उठे। इस घटना में दो से तीन लोगों को मामूली चोटें आई हैं, जिन्हें मरहम पट्टी करके घर भेज दिया गया। यह घटना शुक्रवार रात करीब 11 बजे के आसपास की है, जिसकी जानकारी मिलते ही प्रशासनिक महकमे के अधिकारी और कर्मचारी मौके पर पहुँचे और उन्होंने पूरी इमारत को खाली करवा लिया। आपको बता दें कि उल्हासनगर कैंप क्रमांक पाँच के भाटिया चौक परिसर में स्थित स्वामीनारायण नाम की यह इमारत जर्जर भी घोषित नहीं हुई है और महानगर पालिका के धोखादायक इमारतों की लिस्ट में भी इसका नाम नहीं है। बताया जाता है कि इस इमारत में कुल 11 फ्लैट हैं और इस इमारत का निर्माण साल उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था। वहीं इस घटना की खबर लगते ही उल्हासनगर के भाजपा विधायक कुमार आयलानी, भाजपा महासचिव अमित बाधवा और स्थानीय नगर सेवक भारत राजवानी घटना स्थल पर पहुँचे और स्थिति का जायजा लिया। सबसे ज्यादा राहत की बात यह है कि इस घटना में किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई है। फिलहाल पूरी इमारत को मनपा द्वारा खाली करवा दिया गया है।
स्लैब नीचे गिरा है, थर्ड फ्लोर का स्लैब सेकंड फ्लोर के ऊपर गिरा है। वो स्लैब के ऊपर फैमिली रूम में चार जन बैठे थे, उनको हल्की हल्की चोटें आई है, मेजर हानि नहीं हुई है। और पूरी बिल्डिंग अभी खाली कर रहा है को लगे पड़े हैं, जो उनके कीमती सामान है वो निकाल रहे हैं और मेजर बिल्डिंग खाली हो गई है। धोखाधड़ी का तो नहीं लग रहा है, बाकी 96 की है बिल्डिंग बनी हुई और कारपोरेशन के भी कर्मचारी आ चुके हैं, वार्ड ऑफिसर और उनके बीट मुकदम वगैरह आए हैं, मगर उनको ऐसा लग नहीं रहा है कि ये नोटिस वगैरह दिया हुआ है धोखाधड़ी का करके। परिवार इसमें इस वक्त नौ दस फ्लैट है, मगर आठ फैमिली रह रही थी। जिस फ्लैट के ऊपर गिरा है वो फैमिली कुछ ही टाइम पहले बॉम्बे शिफ्ट हो गए थे, मगर आज अचानक से आए, मगर वो भी हॉल में बैठे थे, दो ही जन थे। भगवान की दया से पूरी फैमिली सेफ है और बाकी के भी लोग सेफ हैं। अभी रेस्क्यू चालू है सबका, रेस्क्यू सामान जो है वो सब निकाल रहे हैं।
बोलो।
सवा ग्यारह बजे हमें पता चला कि यहाँ पे स्लैब गिरा हुआ है। हम आके यहाँ पे इंस्पेक्शन किए थे और बाकी सब लोगों को यहाँ से हम निकाल रहे हैं सुरक्षित तरीके से और किसी का भी हानि नहीं हुआ है किसी भी चीज़ का। ये काफ़ी जूनी इमारत है, लेकिन ये डेंजर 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 जोन में नहीं है। ये अचानक से हुआ है हादसा। और जैसे ही पता चला तो हमारे लोग यहाँ पे टीम आकर इन लोगों को सेफली बाहर निकाल रहे हैं और उसको।